तो सुना अपने कैसे लज्जा शंकर जी और लाजो की बातचीत लज्जा जी की अम्मा को खास पसंद नहीं है अब तो ये रूटीन सा हो गया है जब बात लंबी होती है पूरे ड्रामे के साथ एक भायानक धम की आवाज के साथ अम्मा गिरती है उतने ही ड्रामे के साथ लाजो के हाथ से फोन गिरता है और वो भागी भागी अम्मा अम्मा चिलाते हुए जाती है अम्मा एक दो बार हाई राम बोलती है और फिर सब अपने अपने काम पे लग जाते है सर नॉर्मल हो जाता है है ना क्यूट सी फैमिली ये भोली भाली सी, सीधी साथी तो अब ये तो आप जान ही गए है कि लज्जा शंकर और लाजवन्ती एक दूसरे से बहुत प्यार करते है लाजो गाउं में रहती है और लज्जा शंकर मुंबई में लज्जा शंकर मुंबई के किस्से बढ़ा चड़ा कर अपनी सीधी साधी पत्नी को सुनाता रहता है और लाजो मुंबई की रंगीन हसीन सपनों की दुनिया में खो जाती है आए आज आपकी मुलाकात करवाते हैं निराला परदेसिया से ये है मुंबई में लज्जा शंकर के पार्टनर अरे अरे ज्यादा दिमाग के घोड़े मत दोड़ाईए रूम पार्टनर है लज्जा और निराला काफी दिनों से एक दूसरे के साथ एक कमरे में शेरिंग पर रह रहे हैं और बस ये समझ लीजिए कि अगर लज्जा शंकर और लाजो का रिष्टा आईरन और मेगनेट का है तो वहीं लज्जा और परदेसिया का रिष्टा नौर्थ पोल साउथ पोल जैसा वैसे आज किसी बात पर मेरा मतलब है आज फिर किसी बात पर लज्जा शंकर और निराला परदेशिया में बहस हो रही है सुन लो निराला परदेशिया तुम्हारे चक्कर में इस बार फिर किराया देने में देर हो रही है मकान माली का चार बार फोन आ गया है तुमको हम 50 बार कह चुके हैं कि किसी भी हाल में 10 तारीक तक आधा पैसा दे दिया करो किराय का तुम्हारे भेजे में ये बात नहीं गुछती है पहली बात तो ये कि हम निराला परदेशिया हैं बिदेशिया नहीं और दूसरी बात ये कि इस पार तुम समालो ना लज्जा भईया वो एक जगा से पेमेंट आने वाला है तो हम अगले सप्ता वापस कर देंगे बिल्कुल सुनो पहली बात तो ये कि परदेशिया बिदेशिया दोनों का एक ही मतलब है और दूसरी बात ये कि ये जो तुम गिर्गिट के जैसा अपना रंग बदल के हमको बटरिंग करते हो न जी ये हम सब बूचते हैं अपनी सिम्मो आ जाएगी तो लंच डिनर से लेकर सिनमा त आपकी लाजो मेरी सिम्मो आभी के नक्से कदम पहा एकदम साला तुम भी नमवा भी एसन खोज के लाया है उसका चलो जाने दो अब अब तुम इमोसिनल कर रहा है हमको ठीक है किराया अगले सब्ता तक दे देना अब जरा मकान माली को बता दें कि तुम्हारी नानी मर अब क्या नया बिजनस शुरू कर रहा है चूना लगाने का हाँ ये काम आप अच्छे से कर सकते हो कहां किसको चूना लगाओगे भई है अबे स्टूडियो के बाहर पान बेचेंगे पान मिठा पान चूना लगा के वाह जबरदस्त आइडिया भया पूरे देश में यह अच्छा तुमको मालूम है इस दुनिया हम कितने देश हैं देश तो एक ही है न भया भारत क्या बगता है नाम भी देशिया और जीके एकदम लुल अरे जीके लुल नहीं है बहुत साल आयस का बैंक का टीचर का परिक्षद्य है हां कुछ ऐसा बताओ जो हमको नहीं पता इक कमवा तो यूपी बिहार का हर बचवा करता है इसलिए तुम्हारी परिक्षा हुआ गुल क्योंकि तुम्हारा जीके है लुल अरे नहीं भाईया देश तो एक हिया भाईया क्योंकि बाके सब्तव विदेश है न भाईया निपोर लो और निपोर लो इदांट इसलिए नहीं हुआ तुम्हाला सिलेक्षन किसी परिक्षा में बहुत स्मार्ट मत बनो स्मार्ट फोन रखने से आदमी स्मार्ट नहीं होता है मुंबाई सबको स्मार्ट बना देता है लज्जा भाईया अब तुम हमको बार बार लज्जा भाईया मत कहा करो तो क्या कहें आप ही बता कर दूंगा अगर आप मेरा किराया माफ कर दें तुम चाहो तो दो जूता मान लो उंको लेकिन किराया समय बढ़ दिया करो जो मनायका हो जाओ अरे ना बाप बड़ाना भाईया सबसे बड़ा रुपईया अब तो भाईया पान के दुखान सजाएंगे और जम कर पैसा कमाएंगे खाय के पान बनारस वाला अरे इस गाने का रियाज करना होगा पान बेचने वाला भी एक कलाकार होता है जानते हो जिस तरह से कोई चित्रकार कोई चित्र बनाता है न या कोई कवी कविता लिखता है वैसे ही एक पान वाला भी पान लगाता है अरे गजाब भाईया, आप तो एकदम प्रेमी पानभंडार को भी फेल कर देंगा ये सब हाई लेबल की बात है, तुम नहीं समझोगे निराले चलो, अब जड़ा काम पर जा रहा हूँ, शाम को बात होगी अच्छा भाईया, राम राम जै शिव संबू सुना अपने, लज्जा शंकर अब चाइनीज समानों का बिजनस छोड़ कर एक मोबाईल पान की दुकान लगाने की सोचते हैं जी हाँ, मोबाईल दुकान, क्योंकि लज्जा अपने गले में एक पान की टोकरी बांध कर गाना गा गा कर पान बेचने वाले हैं अजी बेचने वाले क्या हैं, बेच रहे हैं, कई दिनों से सुनिए, वो रहे लज्जा शंकर मुंबाई के सबसे फेमस स्टूडियो के बाहर जहां दिन भर कई टीवी और फिल्म स्टार्स ओडिशन के लिए, शूटिंग के लिए आते रहते हैं वैसे तो लज्जा शंकर अपने बिजनस के लिए कोई दूसरी जगा भी तलाश सकते थे लेकिन उनका दिल तो फिल्मी दुनिया में ही लगता है ना अब तो कई दिन से लज्जा की चलती फिरती पान की दुकान यहां चल रही है कुछी दिनों में लज्जा शंकर ने अपनी बात और व्यवार से अपना बिजनस खूब चमका लिया है उनके पान दूर दूर तक फेमस हो रहे थे लेकिन उसके बाद भी लज्जा शंकर बहुत खुश नहीं थे क्योंकि उन्हें अक्सर लाजो की याद सताती रहती अब तो लाजो को याद करते हुए कवीता भी लिखने लगे हैं आज निराला विदेसिया को वो अपनी कवीता सुना रहे अरे निराला कहां मर गया रे इधर आओ इधर आओ जल्दी से आओ अरे क्या करेंगे भाईया बस शब्बो से वट्साप चैट कर रहे हैं लिखती है कि वो मेरे बिना बिना पानी के मचली की तरह तड़प रही है अरे वही है अलग अलग नाम से बुलाता हूं उसे अच्छा अच्छा बताओ तुमने क्या जवाब दिया वट्साप चैट का तो उसने कह कि मेरे बिना बिना पानी के मचली की तरह तड़ब रही है मैंने कहा कि हम सुद्द शाकाहारी आत्मी हूं तो मचली नहीं तितली हो और तुम क्या हो बैया गुलाब का फूल बलधी फूल नहीं बढ़िया है तुम दोनों को जोड़ी बढ़िया अच्छा सुनो आज मैंने कविता लिखिये तुमारी भावी के लिए वा भाईया आप तो सच में कलाकार है है सुनाइए सुनाइए कलाकार नहीं कविता लिखने वाले को कभी कहते हैं कभी अच्छा कभी महराज सुना ना इर्साध को हाँ जानता हूं इर्साध कामिल ना बड़िया लिखता है याथ eternity जिगरी यार है अपना भाईया केतना कुछ लिखा है उन्होंने मतलब काफी बुड़े होंगे नई इतने सालों से लिख रहे हैं क्या बच्पने से लिख रहे होंगे जो कविता सुनों उन्हों नहीं लिखिए सब की सब अरे बुड़्धा कहा है इर्शू अभी तो जवान है और तूने कौन सी सुन ली हरे कल ही तो वो मुकुंद बिहारी भी उन्हीं की कविता सुनाए जब सब बोले इर्शाद इर्शाद हरे तु सच में निराला है रे बिदेसिया तू उल्लू ही रहेगा कविता सुनने के पहले इर्षाद करना पड़ता है कुछ गैरा मतलब होता है आपको भी नहीं पता न बैया देखिए देखिए आपका ये लुख हमको सब कहानी बता देता कि कब आप फेंग रहा हैं कि कब सही बता रहा हैं अब तु सुनेगा कि मैं जाओं अरे गुसाये नहीं चलिए इरिशाद कीजिए अच्छा सुनो मेरे मन में बैठ कर तु पूरी तलती रहती है वाह क्या बात कही मन में बैठ कर पूरी तलती वाह क्या खुश्बू है अबे अबे आगे सुन आगे सुन हाँ हाँ मैं तो खो गया भीया क्या खुश्बू है भावी पूरी तल रही है करमा करम कितने दिन से पूरी नहीं खाया हम लोग वाह क्या दर्द है अबे अबे शेर तो सुन हाँ हाँ इर्षाद इर्षाद मेरे मन में बैठकर तु पूडी Τलती रहती है तु दूर रहकर भी समझ जाती कि मुझको भूख लगी है वाँ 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 कमाली कर दी हो लज्जा भाईया यही तो प्यार बहुत गहरा प्यार वा भीया आगे आगे क्या है आज तो इत्तम पूरी थेलाई दीजिए सुनो सुनो सुनते जा कि मेरे मन में बैठ कर तु पूरी तलती रहती है तो दूर रहकर भी समझ जाती कि मुझको भूख लगी है मेरी लाजो मेरी रानी तुझ बिन क्या बतलाऊं जीना कब का भूल गया बस सांसें चलती है मेरे मन में बैठ कर तु पूरी तलती रहती है वा भीया वा मज़ा गया अरे भया अरे भया कहां खोए है ये देखिए पूरी बगल वाली भावी बना कर दे गई है मेरे मन में बैठ कर तु पूरी तलती रहती है ओ मेरी लाजो ओ मेरी लाजो